किसान नेता राकिश टिकेट बेमत्रा दोरे पर पहुंचे जहां उन्होंने बेमत्रा के पांच किलो मीटर दूर इस्टेद ग्राम बोईना भाटा में एक निजी फार्माउस में किसानों से मुलाकात कर यहां की किसानों की इस्तिती का जाइजा लिया प्रदेश में तीन क्रशी बिल कानून के विरोध में किसान एक जुट हुए तो राकिश टिकेट किसान नेता के रूप में उबरे हैं वहीं आज पूरे भारत में किसान नेता के नाम से जाने जाने लगे हैं देश के बड़े किसान नेता के बेमत्रा जिले दोरे से राजनीत खल चल रही तो वहीं राकेस टिकेट ने बेमत्रा जिले के पास के गाउं बोई ना भाटा में एक निजी फामाउस में किसानों से मुलाकात की वहीं उनके साथ की बेमत्रा विधायक आशी श्चावडा मौजूत रहे मीडिया से चर्चा करते समय उन्होंने कहा कि हम यहां के हालचाल देखने आए हैं यहां क्या इस्तती है वह जानने आए हैं आज पूरे देश में तीन करशी कानूनों के चलते गंबीर इस्तती है जब तक MSP में गारंटी कानून नहीं बनता तब तक किसानों का अंदोलन जारी रहेगा सिर्षाजी है पूरे बड़े लीडर हमारे हैं पूरे देश वर मजाते हैं पूरी दुनिया की पॉलिसी के बारे में इनको जानकारी है यह बताते है कि क्या सफर बंजाब से लगांगे और केरल तक किसान कर दाखे यह बताते हैं ठीक है साथ